भारत के लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहे जाने वाले media में OBC, SC, ST आदि बहुजनों को प्रवेश से कौन वंचित कर रहा है? media में बहुजनों के भागीदारी और हिस्सेदारी कम होने के क्या कारण हैं? media में पिछड़ने के कारण बहुजनों को कौन-कौन से सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक नुकसान झेलने पड़ते हैं? जातीय, लैंगिक एवं सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व के लिहाज से भारतीय media का चरित्र कैसा है? बहुजन मूल निवासी महामानवों की दृष्टि में भारत में media का चरित्र कैसा है? भारत में media और अखबार उनका, यहाँ तक कि दल और सरकार उनका। आप कहाँ रह गए मेरे अजीज बहुजनों, सिवाय उत्पीड़न के बन के शिकार उनका। इसके साथ ही हम बहुजन समाज की media में भागीदारी बढ़ाने के तरीके और उपायों पर चर्चा करेंगे। तो हम आगे बढ़ते हैं वीडियो में। नमस्कार, सलाम, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मैं हूं Dhirendra Kumar, बहुजन बहुमत में आपका स्वागत है। बाबा साहेब अंबेडकर कहते थे कि बिना media के किसी भी समाज या वर्ग का सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक आंदोलन कभी सफल नहीं हो सकता। बिना media का आंदोलन बिना पंख के पक्षी के समान होता है। हाल ही में news लॉन्ड्री एवं ऑक्सफैम india के संयुक्त प्रयास से भारत की जनता के सामने एक बेहतरीन रिपोर्ट आई, जिसमें OBC, SC, ST, bahujan samaj के भागीदारी के ऊपर विस्तृत प्रकाश डाला गया। उसमें बेहतर सर्वे किया गया कि भारत की media में OBC, SC, ST आदि के पत्रकारों की कमी क्यों है, इसमें उनकी भागीदारी कितनी है, media में बहुजन समाज के लोगों की media के विभिन्न पदों पर कितनी भागीदारी है, इसके लिए उन्होंने विस्तृत सर्वे किया और उसका रिपोर्ट तैयार करके भारत की जनता के सामने लाया है। उपरोक्त रिपोर्ट के मुख्य विचार की हाइलाइट्स इस प्रकार थे। जैसा कि आप स्क्रीन पर देखेंगे कि लीडरशिप पोजीशंस में जो 218 सर्वे ऑक्सफैम india और न्यूज लॉन्ड्री ने किया था, उसमें से एक सौ इक्यानवे पदों पर तो सिर्फ जनरल कैटेगरी के थे और OBC, एससी, एसटी आदि बहुजन समाज की भागीदारी सिर्फ 27 पदों पर ही रही। ऐसे ही जितने इंग्लिश और हिंदी न्यूज़पेपर में आर्टिकल्स लिखे गए उसमें से 60 फीसदी सिर्फ जनरल कैटेगरी के द्वारा लिखी गई, जिसमें से S C S T category के लोगों को आर्टिकल के लिए जो स्पेस दिया गया वो सिर्फ पाँच परसेंट था और OBC के लोगों को जो आर्टिकल में स्पेस दिया गया वो सिर्फ दस परसेंट था। अर्थात मुख्य टॉपिक में जो आर्टिकल छापे गए वो ज़्यादातर इंग्लिश और हिंदी न्यूज़पेपर में दबंग जातियों के ही थे। जितने भी आर्टिकल्स लिखे गए, जो जातीय जनजातीय मुद्दों पर जितने भी आर्टिकल लिखे गए उसमें से ज़्यादातर जर्नलिस्ट लगभग पचास परसेंट दबंग जातियों के ही थे। और जातीय जनजातीय मुद्दों पर भी S C S T category के जर्नलिस्ट किसी भी न्यूज़पेपर में नहीं के बराबर थे। ऐसे ही हम मैगजीन्स में बात करें तो लगभग साठ परसेंट स्टोरीज सिर्फ जनरल कैटेगरी के लोगों ने ही किया, जिनकी आबादी पंद्रह परसेंट ही है, जबकि पचासी परसेंट लोगों को चालीस परसेंट स्टोरीज ही करने दिया गया, जिसमें से S C S T category के लोगों द्वारा सिर्फ पाँच परसेंट स्टोरीज लिखने का स्पेस दिया गया। किसी भी मैगजीन में टॉप पर एस सी एस टी का एक भी राइटर नहीं था। कुछ OBC ही जो थे जो थोड़ा मोड़ा टॉप पर थे, वो भी कुछ जो कि न के बराबर ही माने। मैगजीन एससी कैटेगरी के जातीय और जनजातीय मुद्दों पर लिखने वाले लेखों की संख्या सिर्फ चौदह परसेंट थी, जबकि एसटी कैटेगरी के राइटरों की संख्या सिर्फ तीन परसेंट थी। इलेक्ट्रॉनिक media में जितने भी इंग्लिश और हिंदी प्राइम टाइम शो में एंकर होते हैं, उसमें से इंग्लिश प्राइम टाइम शो में छप्पन परसेंट सिर्फ जनरल कैटेगरी थे और हिंदी प्राइम टाइम शोज में सड़सठ परसेंट तक जनरल कैटेगरी थे। और वहीं S C S T anchors ना के बराबर थी और किसी भी चैनल में डिबेट के लिए, होस्टिंग करने के लिए जातीय जनजातीय मुद्दों पर भी S C S T anchors को नहीं नियुक्त किया गया, नहीं मौका दिया गया। हिंदी और इंग्लिश प्राइम टाइम शोज में जितने भी पैनलिस्ट होते हैं वो ज़्यादातर साठ परसेंट से ऊपर जनरल कैटेगरी के ही होते हैं और हिंदी और इंग्लिश डिबेट्स के पैनलिस्ट में S C S T category के पैनलिस्टों की संख्या सिर्फ पाँच परसेंट होती है। अर्थात हिंदी इंग्लिश के डिबेट्स में जितने भी पैनलिस्ट होते हैं उसमें से सिर्फ पाँच परसेंट ही S C S T category के होते हैं, वो भी उससे कम। ऐसे ही डिजिटल media में हम देख लें तो main stream digital media outlets में लगभग पचपन परसेंट तो सिर्फ जनरल कैटेगरी के ही राइटर्स होते हैं और सिर्फ पाँच परसेंट से भी कम S C S T category के राइटर्स को आर्टिकल्स लिखने का मौका मिलता है। हालांकि अब अल्टरनेटिव डिजिटल media आउटलेट जैसे मूक नायक, एस्ट मोजो अच्छा काम कर रहे हैं और जो ये हाशिए के समाज है, हाशिए का तबका है, उसको भी मौका दे रहे हैं लीडरशिप पोजीशंस में भी। अगर आप स्क्रीन पे caste representation among the leadership position of media channels in 2019 and 2022 में देखेंगे तो ये भी आपको साफ साफ पता चलेगा कि S C S T O B C की पचासी परसेंट जनसंख्या होने के बाद भी कितनी कम उनको हिस्सेदारी और भागीदारी दी जाती है। सबसे खूबसूरत बात ये थी कि इस रिपोर्ट में जो सवाल पूछा गया कि क्या जनरल कैटेगरी के जो पत्रकार होते हैं वो OBC, SC, ST आदि बहुजन समाज द्वारा झेले जाने वाले छुआछूत, भेदभाव, ऊंच नीच आदि सामाजिक दुश्वारियों का उतने अच्छे से प्रस्तुतिकरण कर पाएंगे जितने अच्छे से बहुजन समाज के पत्रकार कर सकते हैं। अगर बहुजन समाज के मुद्दे मांगों पर अच्छा प्रस्तुतिकरण बहुजन समाज के पत्रकार ही कर सकते हैं तो क्यों उन्हें media में अपने समाज की आवाज़ प्रस्तुत करने का मौका नहीं दिया जाता। और ये बात तो सर्वविदित है, सार्वभौमिक सत्य है कि जो समाज या जो वर्ग या जो व्यक्ति जिस दर्द को, जिस तकलीफ को झेलता है, जिस तकलीफ से गुजरता है, वही उस तकलीफ के बारे में अच्छे से प्रस्तुतिकरण पेशकश कर सकता है। जैसे प्रसव पीड़ा से गुजरी महिला प्रसव के बारे में जितने अच्छे से प्रस्तुतिकरण दे सकती है, उतने अच्छे से अन्य महिला या पुरुष नहीं। तो इस रिपोर्ट में बहुत अच्छा सवाल उठाया गया कि सामान्य वर्ग के लोगों को बहुजन समाज के प्रतिनिधित्व के मौकों को क्यों दिया जाता है। जहां बहुजन समाज के प्रतिनिधित्व की बात होती है वहां सामान्य वर्ग के लोगों को मौका क्यों दिया जाता है media में। और इस प्रकार सामान्य वर्ग के लोगों को बहुजन समाज के प्रतिनिधित्व और उनकी हिस्सेदारी पर मौका देकर बहुजन समाज के पत्रकारों को, बहुजन समाज के लोगों को media में पीछे धकेल दिया जाता है। और S C, S T, O B C, D N T आदि बहुजन समाज के लोगों को अपनी समाज की आवाज़ और मांग और मुद्दों को प्रस्तुत करने से वंचित कर दिया जाता है। और S C, S T, O B C, D N T आदि बहुजन समाज के लोगों को उनके समाज की तकलीफ, उनके समाज की मांगों और मुद्दों को पेशकश करने से, प्रस्तुत करने से, रिपोर्टिंग करने से पीछे कर दिया जाता है, उनको वंचित कर दिया जाता है। इस रिपोर्ट में media और उसके वर्क प्लेस पर विविधता, सामाजिक विविधता, जातीय विविधता, सामुदायिक विविधता पर अच्छे से सवाल उठाए गए कि क्यों हाशिए के समाज को media हाउसेज में, media आउटलेट्स में, media संस्थानों में उतनी भागीदारी या हिस्सेदारी नहीं दी जाती, उनको वंचित किया जाता है और जनरल कैटेगरी के लोगों को पत्रकारिता में ज़्यादा मौका दिया जाता है। लोकतंत्र के चौथे स्तंभ media में लोकतंत्र की ये मांग रहती है कि सभी समाज, सभी जात के, सभी धर्म के लोगों को उनके जनसंख्या के हिसाब से हिस्सेदारी और भागीदारी मिले। लेकिन अगर लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कहा जाने वाला media ही वंचित समाज के लोगों को हिस्सेदारी और भागीदारी न देकर वंचित कर रहा है तो फिर वो लोकतंत्र का चौथा स्तंभ कैसे, और उसके निष्पक्षता पर तो सवाल उठेंगे ही कि हाँ वो कभी भी निष्पक्ष नहीं रहा है, ये उसका इतिहास भी रहा है। भारत का media कभी भी निष्पक्ष नहीं रहा है, उसका चरित्र ब्राह्मणवादी रहा है, ये हम आगे साबित कर देंगे। ऐसे ही पूरी दुनिया में दूसरे देशों में भी ऐसे ही कई सर्वे हुए, कई रिपोर्टें आई हैं कि media हाउसेस में, media संस्थानों में जितनी ज़्यादा लोकतंत्र रहेगा उतनी ज़्यादा उसको फ़ायदा होगा, उतने ही ज़्यादा उसको प्रॉफिट होगा, उतने ही ज़्यादा लोगों का पब्लिक ट्रस्ट media पर रहेगा। इसीलिए जैसे कि भारत की media का हम अंतर्राष्ट्रीय सर्वे इंडेक्स में रिपोर्ट में देखते हैं कि स्थान नीचे खसकता चला जा रहा है, तो उसका यही कारण है कि भारत की media ब्राह्मणवादी है, उसमें बहुजन समाज के लोगों को हिस्सेदारी और भागीदारी से वंचित किया जाता है। खुद media में तथाकथित बुद्धिजीवी और पैनलिस्ट कहे जाने वाले लोग कहते हैं कि हाँ लोकतंत्र होना चाहिए, समावेशी विकास होना चाहिए। और जब खुद उसी media में एंकर से लेके प्रवक्ता, पैनलिस्ट, होस्ट सभी के सभी एक ही जाति विशेष के या तथाकथित उच्च जाति के लोग होते हैं और जिसमें बहुजन समाज के लोगों को बाहर रखा जाता है, तो वो कैसा लोकतंत्र? बिना विविधता के लोकतंत्र के चारों स्तंभों में से media ही क्यों, किसी स्तंभ में बिना सामूहिक प्रतिनिधित्व के लोकतंत्र कैसा, समावेशी विकास कैसा? जितनी ज्यादा विविधता उतनी ज्यादा लोकतंत्र, यही तो लोकतंत्र की परिभाषा है। लोकतंत्र के चौथे स्तंभ media में ही क्यों, लोकतंत्र के बाकी स्तंभों में भी जितनी ज्यादा विविधता उतनी ज्यादा लोकतंत्र, उतनी ज्यादा समावेशी विकास। बिना विविधता के न लोकतंत्र रहेगा न समावेशी विकास। media खुद, भारत की media चिल्लाती तो है लोकतंत्र लोकतंत्र, मगर खुद media के अंदर ये विविधता स्थापित करके लोकतंत्र स्थापित नहीं करना चाहते। ज़्यादा से ज़्यादा विविधता ला के media के अंदर लोकतंत्र स्थापित नहीं करना चाहते। और जितनी ज़्यादा लोकतंत्र रहेगा, जितनी ज़्यादा विविधता रहेगी, उतनी ज़्यादा समावेशी विकास होगा। media के वर्क प्लेस पे डाइवर्सिटी भारत की media में बहुत ही कम है। वहाँ ज़्यादातर जनरल कैटेगरी के दबंग जातियों का ही वर्चस्व रहता है। media अपने अंदर लोकतंत्र स्थापित नहीं कर पाती, विविधता ही नहीं है कि हाँ ये OBC, SC, ST आदि वंचित समाज के, बहुजन समाज के लोगों को हम media में भागीदारी दे के, हिस्सेदारी दे के लोकतंत्र का दावा कर सकें कि हाँ media में लोकतंत्र है। बिना विविधता के लोकतंत्र कैसा, फिर समावेशी विकास कैसा? जब विविधता ही नहीं रहेगा लोकतंत्र में तो वो लोकतंत्र ही नहीं रहेगा, फिर उसके बाद समावेशी विकास कैसे होगा? तब तो उसे लोकतंत्र की जगह ब्राह्मण तंत्र ही कहेंगे। जैसा कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथ हमें बताते हैं कि ब्राह्मण तंत्र कैसा होता है, हर जगह ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों का वर्चस्व, बाकी लोग नब्बे परसेंट से ज़्यादा लोग वंचित, शोषित। तो यही है लोकतंत्र और ब्राह्मण तंत्र का भारत के लोकतंत्र में एक टकराव चल रहा है। वेद पुराण से लेके मनुस्मृति आदि ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के आधार पर ब्राह्मण तंत्र स्थापित करने की कोशिश की जा रही है भारतीय संविधान के द्वारा स्थापित लोकतंत्र के खिलाफ। या ये खुद media खुद कर रही है। media अपने अंदर लोकतंत्र की जगह ब्राह्मण तंत्र स्थापित किए हुए है। ये भारत की media की सच्चाई है। भारत की media का ब्राह्मणवादी चरित्र है। और अगर भारत की media के जितने भी संस्थान हैं, जैसे जितने भी चैनल हैं, वो ये कहते हैं कि हाँ नहीं हम लोकतांत्रिक हैं, तो उन्हें अपने अंदर के सारे जितने भी जातीय सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व है उसका आंकड़ा उन्हें उजागर करना चाहिए। उन्हें बताना चाहिए कि हाँ देखिए कैसे हमारे अंदर विविधता है, लोकतंत्र है। जैसे अंतर्राष्ट्रीय सूचकांकों में भारत की media पिछड़ी हुई है, वैसे ही भारत की media हर तबके के, हर समाज के विचारधारा, उसके मांगों, मुद्दों के इंक्लूसिव कवरेज, समावेशी कवरेज के मामले में भी पिछड़ी है। ये ज़्यादातर दबंग जातियों, ब्राह्मण जाति या तत्सम ऊंची जातियों के मुद्दों मांगों को जितना ज़्यादा कवरेज देती है, जैसा कि हम मंडल आंदोलन के दौरान देखते थे कि हाँ आरक्षण विरोधी आंदोलनों को ज़्यादा कवरेज media करती थी और आरक्षण समर्थक आंदोलनों को media का कवरेज ना के बराबर होता था, और होता भी था तो वो निगेटिव एंगल से होता था कि हाँ आरक्षण समर्थक जो आंदोलन है उन्हें हम कितना ज़्यादा से ज़्यादा निगेटिव फ्रेम में कवर करें और आरक्षण विरोधी आंदोलनों को वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव फ्रेम में कवरेज देते थे। क्योंकि भारत के समाज का ऐसा सांस्कृतिक धार्मिक चरित्र भी ऐसा है कि ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों को हर जगह पहले मौका मिलता है, ज़्यादा मौका मिलता है, उसके बाद बचा तो दूसरों को मिलेगा, वरना वो वंचित के वंचित ही रह जाएंगे। मगर अब समाज जाग रहा है, खासकर बहुजन समाज जाग रहा है, इसलिए भारत की media को अब उन्हें अपने संस्थानों में विविधता लानी होगी, इनको समावेशी कवरेज लाना होगा, तभी वो पब्लिक ट्रस्ट बिल्ड कर पाएंगे, तभी वो ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट, मुनाफा कमा पाएंगे। अंतर्राष्ट्रीय सर्वे कहता है कि जो media संस्थान ज़्यादा से ज़्यादा विविधता और लोकतांत्रिक मानकों को नहीं अमल में लाता है, उस संस्थान की लीडरशिप के मामले में भी गिरावट होती है, उसकी साख गिरती है और प्रॉफिट भी उसका गिरता है। ऐसे ही ऑक्सफैम india के दूसरे भी कई अध्ययन आए जिसमें ये खुलासा हुआ कि S C, S T, O B C, D N T आदि बहुजन समाज के पत्रकारों की भागीदारी media में ज़्यादातर अंडर रिप्रेजेंटेड रही है, मतलब कम से कम उनका प्रतिनिधित्व रहा है। बहुजन समाज के पत्रकारों का प्रतिनिधित्व भारत की media में कम से कम रहा है और कभी-कभी तो नॉन रिप्रेजेंटेड रहा ही नहीं है। ज़्यादातर समय ऐसा रहता है कि media में OBC, SC, ST, DNT आदि बहुजन समाज के पत्रकार नहीं रहते, वो ज़्यादातर वो छांट दिए जाते हैं। और जो जनरल कैटेगरी के ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों के जो पत्रकार हैं उन्हें हमेशा अस्थायी मौका दिया जाता है, उन्हें हमेशा जॉब सिक्योरिटी दी जाती है। इसी जॉब सिक्योरिटी से बहुजन समाज के लोग हमेशा वंचित रहते हैं। रिसर्च और दूसरे अध्ययन ये भी बताते हैं कि ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों के पत्रकारों का media में ज़्यादा भागीदारी हिस्सेदारी होने के पीछे सामाजिक धार्मिक कारण भी है, जैसे कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथों का वर्णाश्रम धर्म, वर्ण व्यवस्था, जात व्यवस्था, जिसके अनुसार हर फायदेमंद, लाभदायक पदों पर, लाभदायक मौकों पर सबसे पहला अधिकार ब्राह्मण तत्सम ऊंची जातियों का रहेगा। उनको ज़्यादातर पहले मौका दिया जाएगा, सबसे पहले मौका दिया जाएगा, उसके बाद बचेगा तो दूसरों को मिलेगा, वरना वो वंचित रह जाएंगी, वो वंचित समाज शोषित समाज कहलाएगा। आज जो वंचित शोषित समाज है वही ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के द्वारा स्थापित सामाजिक व्यवस्था की देन है। इस प्रकार से हम भारत के media हाउसेस में ज़्यादा से ज़्यादा जातीय विषमता देखते हैं, ज़्यादातर ब्राह्मणवादी चरित्र देखते हैं। इसलिए जब भी किसी भी ब्राह्मण साहित्य के ऊंच नीच, जात पात, भेदभाव की प्रेरणा देने वाले श्लोकों या चौपाइयों, दोहों पर कोई सवाल उठाया जाता है तो सारी की सारी media झपट पड़ती है कि ब्राह्मण साहित्यों पर, ब्राह्मण धर्म ग्रंथों पर सवाल उठाने का मतलब कि सनातनी, hindu, करोड़ों भारतीयों के भावना आहत करना, आस्था को छेड़ना, ऐसे डराया धमकाया जाता है ताकि ब्राह्मणवाद के ऊपर कोई भी आंच ना आ पावे। इसलिए भारत की media को हमेशा ब्राह्मणवादी चरित्र का ही घोषित किया गया गैर ब्राह्मण बुद्धिजीवियों और महामानवों द्वारा। हालांकि अब Social media के द्वारा अनसोशल कारपोरेट media के खिलाफ Social media पर the shudra, national Janmat, national Dastak, Dalit Dastak, ऐसे ही कई YouTube चैनल आ गए हैं जो Social media के द्वारा अपनी समाज के समाज के मुद्दों को, समाज के मांगों को पेश कर रहे हैं, समाज की आवाज़ को बुलंद कर रहे हैं और इससे कुछ लोकतंत्र अब लोकतंत्र के चौथे स्तंभ में दिखाई दे रहा है। ऐसे ही जातीय जनजातीय मुद्दों पर प्रकाशित media रंबल कॉन्फ्रेंस की 2019 की रिपोर्ट में भी बताया गया कि 85% जो रिपोर्टर हैं, पत्रकार हैं, वो 15% जनरल कैटेगरी के ही रहे। अब 85% बहुजन समाज के समझ लीजिए कि तब 15% होंगे। 85% का हक 15% लोग मार के रखे हैं media में भी। हिंदी समाचार चैनलों पे जो सर्वे हुआ उसमें ये दिखा कि जितने भी टीवी डिबेट्स होते हैं वो 85% बहुजन समाज के जातीय जनजातीय मुद्दों पर कम और 15% ब्राह्मणवादी सवर्ण लोगों को फायदा पहुंचाने वाले धार्मिक सांप्रदायिक मुद्दों पर ज़्यादा होते हैं वो टीवी डिबेट्स जो हिंदी समाचार चैनलों पर होते हैं और ऐसे ही अंग्रेजी समाचार चैनलों पर भी होते हैं। भारत की media में जो भेदभाव का स्तर है वो इस स्तर तक है कि सिर्फ जर्नलिस्ट, राइटर्स, टीवी पैनलिस्ट को ही कम नहीं रखा जाता, उसके साथ साथ जो होते हैं उनको भी कम से कम काम दिया जाता है और उसी हिसाब से उनको सैलरी भी कम से कम दी जाती है ताकि उनका मनोबल, उनकी योग्यता, उनकी मेरिट को हमेशा नीचे गिरा के रखा जाए। ऐसे ही आप तो अगर media में जो लीडरशिप पोजीशंस होती हैं, जो नेतृत्व पद होते हैं, जैसे कि editor in chief, managing editor, executive editor, bureau chief, resident editor, director, producer, ये सब जो नेतृत्व पद होते हैं उस पर आप OBC, SC, ST DNT आदि बहुजन समाज के लोगों को तो वहाँ तक पहुँचने से वंचित ही कर दिया जाता है। वहाँ तक पहुँचने का मौका ही नहीं दिया जाता है कि हाँ वो वहाँ तक पहुँच के अपने समाज की आवाज़ को बुलंद करें और ब्राह्मणवादी आवाज़ को, ब्राह्मणवाद को किसी भी तरह का नुकसान हो सके। अगर बहुजन समाज की आवाज़ मजबूत होगी तो लाजमी है कि ब्राह्मणवाद को नुकसान होगा। हमेशा धार्मिक कट्टरता, धार्मिक गुलामी से आज़ादी दिलाने का काम विज्ञान और तकनीक ने किया है। ऐसा ही media के मामले में भी हुआ है कि जैसे ही सूचना क्रांति हुई, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी जैसे ही बढ़ी, इंटरनेट का ज़माना आया, सोशल media का ज़माना आया, उसी हिसाब से जितने भी वंचित समाज थे, हाशिए के तबके थे, उन्होंने अपनी सोशल media के जरिए अपनी आवाज़ों को बुलंद करने लगे, अपनी मांगों, अपने मुद्दों को वो मजबूती से रखने लगे। और इस प्रकार विज्ञान और तकनीक ने लोकतंत्र को मजबूत करने में, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को मजबूत करने में अहम भूमिका निभाई। इसलिए हम विज्ञान और तकनीक को हमेशा मजबूत करने पर जोर देंगे ताकि वंचित समाज, हाशिए का तबका ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत हो सके। न्यूज़ लॉन्ड्री और ऑक्सफैम india की इस रिपोर्ट में बहुत बखूबी से ये बताया गया कि हाँ, बहुजन समाज को शुरू से लेके media के संस्थान के उच्च पद तक पहुँच के लिए किस कदर हर जगह अड़चनों और रुकावटों का सामना करना पड़ता है। पहले तो गरीबी, भुखमरी से कैसे कैसे पढ़ो लिखो, फिर उसके बाद कैसे कैसे कम्युनिकेशन जर्नलिस्ट की डिप्लोमा या डिग्री लो, उसके बाद चैनलों के चक्कर लगाओ, उसमें भी पहले ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों को पहले मौका मिलेगा, ज़्यादा से ज़्यादा मौका मिलेगा। जब उनसे बचेगा तब media संस्थानों में बहुजन समाज, OBC, SC, ST आदि के लोगों को मौका मिलेगा कि हाँ वो भी कुछ कर पाएँ। इसलिए दलितों, पिछड़ों, आदिवासियों, अल्पसंख्यकों एवं महिलाओं के मसीहा डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर इस प्रकार की इररिस्पॉन्सिबल जर्नलिज्म, जो गैर जिम्मेदार पत्रकारिता है, उसके खतरों के बारे में बार-बार वो आगाह करते थे, अलर्ट करते थे। और उन्होंने खुद अपने जीते जी खुद इसलिए कई पत्र और पत्रिकाओं का संपादन किया ताकि वो दलित समाज, वंचित समाज, शोषित समाज का आवाज़ उठा सकें, जो कि उस समय, उनके समय की ब्राह्मणवादी media उनकी आवाज़ को दबाने के, उनके समाज की आवाज़ को दबाने का भरपूर प्रयास कर रही थी। जैसा कि बाबा साहेब अंबेडकर अपने समय के media के बारे में लिखते हैं कि media कुछ खास लोगों को हीरो दिखाएगी, जो उनके पसंद के लोग रहेंगे, जो उनके पसंद के शख्स रहेंगे, जो उनके पसंद की हस्तियां रहेंगी, जो उनकी विचारधारा की हस्तियां रहेंगी, और खासकर ब्राह्मणवादी विचारधारा की जो हस्तियां रहेंगी, ब्राह्मणवाद समर्थक जो हस्तियां रहेंगी, उनको हीरो दिखाएंगे और बाकी लोगों को वो as a subject, as a आम लोगों की तरह गिनते हैं। जैसे बाबा साहेब अंबेडकर को खुद कभी भी उनकी आवाज़ को उतनी तवज्जो नहीं दी गई अगर वो खुद उनका अपना media नहीं होता। जो मेन स्ट्रीम media उनको कभी भी उनकी आवाज़ को उतनी तवज्जो नहीं दी। यहाँ तक कि आज भी बाबा साहेब अंबेडकर को खाली लाचारी बस media कुछ जगह दे देती, वरना वो जगह देना ही नहीं चाहती। और बाबा साहेब अंबेडकर उस समय के media के प्रवृत्तियों के बारे में बता रहे हैं जिस समय इलेक्ट्रॉनिक media नहीं था, सोशल media नहीं था। आ-, आज के सोशल media के ज़माने में तो media की पूरा पोल पट्टी खुल जाती है, गोदी media, दरबारी media और कौन-कौन से मनुष्य media, media के प्रवृत्तियों के आधार पर media का वर्गीकरण किया गया है। बाबा साहेब अंबेडकर अपने राइटिंग्स और स्पीचेस में, जैसे कि भारत सरकार और महाराष्ट्र सरकार ने प्रकाशित की, वो इतिहास के साथ साथ media के चरित्र को रेखांकित करते हुए कहते हैं कि इतिहास और media दोनों का चरित्र हमेशा ब्राह्मणवादी रहा है। कोई ब्राह्मण नेता रहेगा या ब्राह्मणवाद समर्थक नेता रहेगा तो उसे media भारत का नेता कहेगी, और वहीं अगर कोई गैर ब्राह्मण नेता रहेगा जो ब्राह्मणवाद विरोधी रहेगा, गैर ब्राह्मण समाज के आवाज़, उसके मांगों, उसके मुद्दों को उठाना चाहेगा, उसको भारत की media और इतिहास दोनों ही उसके जाति विशेष के नेता तक उसको प्रचारित करती है। उसको कभी भी भारत की media और इतिहास भारत का नेता के रूप में प्रचारित नहीं करता। उस गैर ब्राह्मण नेता को कभी भी भारत की media भारत के नेता नहीं मानती। जैसा कि खुद बाबा साहेब अंबेडकर के साथ हुआ, जब तक मान्यवर कांशीराम ने अपने आंदोलन के जरिए बाबा साहेब अंबेडकर के नाम और उनके विचारों को फिर से जिंदा नहीं किया और उनकी विचारधारा को मजबूती नहीं दी, जिसे आज अंबेडकरवाद कहा जाता है, अंबेडकरिज्म कहा जाता है। भारत की media का चरित्र हमेशा ब्राह्मणवादी रहा है, और खासकर बहुजन आरक्षण के खिलाफ, OBC, SC, ST के आरक्षण के खिलाफ भारत की media हमेशा प्रोपेगेंडा करती रही, हमेशा दुष्प्रचार करती रही, हमेशा कुप्रचार करती रही भारत की media बहुजन समाज के आरक्षण के खिलाफ, संवैधानिक आरक्षण के खिलाफ। जैसा कि हम खासकर मंडल आंदोलन के समय को देखते हैं, जब आरक्षण समर्थक आंदोलनों को भारत की media कम कवरेज देती थी और जो कवरेज देती थी भी थी तो उसे निगेटिव फ्रेम में देती थी, और जबकि आरक्षण विरोधी आंदोलनों को ज़्यादा कवरेज देती थी और वो ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव फ्रेम में देती थी, ताकि कोर्ट पर, न्यायपालिका पर, उसके जजों पर और उनके ब्राह्मणवादी जजों को ये आरक्षण विरोधी विचारों से, मतों से लैस कर सके, ताकि वो आरक्षण विरोधी फैसले दे सकें। और इसी प्रकार भारत की सरकार, कार्यपालिका और विधायिका को media आरक्षण विरोधी विचारों और मतों से लैस करती थी और उनको media सरकारों पर, विधायिका पर ये दबाव डालती थी कि वो आरक्षण विरोधी कदम उठाए, आरक्षण समर्थक कदम न उठाए, बहुजन समाज के हित में आरक्षण समर्थक नीतियां न बनाए। जिसे कि महान साहित्यकार हरिशंकर परसाई कहते थे कि जो लोग कहते हैं कि वो जात को नहीं मानते, जो लोग कहते हैं कि वो जात को नहीं मानते, उनकी भी अपनी एक जात होती है। और जाति सच्चाई है, और जाति में कोई गलत भी नहीं है, जाति गलत नहीं है, जाति व्यवस्था गलत है, जातीय भेदभाव गलत है, जातीय वंचना गलत है, जातीय उत्पीड़न गलत है, जातीय ऊंच नीच गलत है, जाति छुआछूत गलत है, जाति गलत नहीं है। चाकू से कत्लेआम होते हैं तो इसका मतलब थोड़ी नहीं कि हाँ चाकू ही गलत है, वो कत्लेआम गलत है, चाकू गलत नहीं है। चाकू का सही इस्तेमाल भी कर सकते हैं, गलत इस्तेमाल भी करते हैं। इसी प्रकार दुनिया की हर चीज़ का हम सही इस्तेमाल भी कर सकते हैं, गलत इस्तेमाल भी कर सकते हैं। और इसी प्रकार मौजूदा समय में भी भारत की media जातिगत जनगणना के खिलाफ खूब जहर उगल रही है कि जातिगत जनगणना होगी तो आरक्षण समर्थक आंदोलन और मजबूत होंगे और आरक्षण की मांग मजबूत होगी और इस प्रकार बहुजन समाज का सशक्तिकरण और ज़्यादा होगा। तो इससे media में भी, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ में भी आरक्षण लागू किया जा सकता है, आरक्षण की नीतियाँ लागू की जा सकती हैं, जिसके वजह से ब्राह्मणवादियों का पकड़ media पर कम हो जा सकता है। भारत की media का प्रचार ही था ईडब्ल्यूएस कोटा बिना किसी आंकड़े के न्यायपालिका द्वारा लागू हो जाता है और यही बात OBC आरक्षण पर लागू नहीं होती है। आंकड़ों की कमी का बहाना बनाकर, आंकड़ों की कमी का कारण देकर न्यायपालिका OBC आरक्षण को कहीं-कहीं रद्द कर देती है और ईडब्ल्यूएस कोटा को, ईडब्ल्यूएस आरक्षण को बिना आंकड़ों के भी लागू कर देती है। हालांकि अब तो जातिगत जनगणना पे सुप्रीम कोर्ट ने अपना अच्छा निर्णय दे दिया कि हाँ जातिगत जनगणना नहीं होगी तो आरक्षण लागू कैसे होगा, वो आंकड़े कहाँ से आएंगे कि किसको कितना आरक्षण देना है, कैसे किसको कितना आरक्षण नहीं देना है। जातिगत जनगणना से तो पता चलेगा यहाँ आरक्षण कितना देना है। जातिगत जनगणना से तो पता चलेगा कि हाँ सरकारों को किन जातियों के फेवर में नीतियाँ ज़्यादा बनानी है, किन जातियों के फेवर में नीतियाँ कम बनानी है, किन जातियों को ज़्यादा फेवर देना है ताकि वो लोकतंत्र में अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी मजबूत कर सकें। आगे हम भारत की न्यायपालिका में पिछड़े बहुजन समाज क्या करें पर वीडियो लाएंगे, जिसके लिए आपको इस चैनल को subscribe करना होगा और बेल आइकन दबा देना होगा ताकि आपको जो वीडियो अपलोड हो तो आपको सूचना मिल सके और आप वीडियो देख के अपने महापुरुषों की विचारधारा, अपने समाज की विचारधारा को समझ सकें, मजबूत कर सकें, मिशन को आगे बढ़ा सकें। बहुजन को जागना होगा। OBC, SC, ST, Minorities, DNT आदि लोगों को जागना होगा, एकजुट होना होगा और अपनी आवाज़ अनसोशल कारपोरेट media के जरिए नहीं, वो तो आपकी आवाज़ सुनेगी नहीं, सोशल media के जरिए अपनी आवाज़ बुलंद करना होगा, एक दूसरे को समर्थन देना होगा, एक दूसरे को एकजुट करना होगा। जैसे कि आज की media पर ब्राह्मणवादी चरित्र का होने का ही ठप्पा नहीं लगता कि हाँ आज की media जो है ब्राह्मणवादी चरित्र की है। ब्राह्मणवादी चरित्र में भी सांप्रदायिक चरित्र की है कि जातीय चरित्र की है, सांप्रदायिक ब्राह्मणवादी चरित्र की है कि सेक्युलर ब्राह्मणवादी चरित्र की है, कि कम्युनिस्ट ब्राह्मणवादी चरित्र की है, कि दक्षिणपंथी ब्राह्मणवादी चरित्र की है, कि वामपंथी ब्राह्मणवादी चरित्र की है। इसमें भी कई वर्गीकरण होते हैं कि हाँ media किस तरह बायस है, आइडियोलॉजिकल बायस किस तरफ है, राजनीतिक रूप से किस तरफ बायस्ड है, इस पर भी media पर आक्षेप लगते हैं। इसलिए हमें media में अपनी भागीदारी, हिस्सेदारी बढ़ानी होगी। हर उस कौम को, हर उस समाज को अपनी media में अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी बढ़ानी होगी जो राजनीतिक रूप से, आर्थिक रूप से, सामाजिक रूप से सशक्त होना चाहता है और लोकतंत्र में अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी सुनिश्चित करना चाहता है। ऐसे ही प्रांजल कुरिल द्वारा एक और इंडियन media और caste नामक सर्वे हुआ था, जिसमें ये बताया गया था कि ब्राह्मणवादी दबंग जातियां अपनी विचारधारा कैसे लोगों पर थोपती है, अपने कल्चर, अपनी परंपराएं, अपनी संस्कृति लोगों पर कैसे थोपती है। यहाँ तक कि ब्राह्मणवादी दबंग जातियां जो उत्पीड़न करती हैं, जो जातीय हिंसा करती हैं, उस पर भी media कैसे ऐसे खबरों को ब्लैकआउट कर देती है और ऐसे खबरों को यहाँ तक कि दुष्प्रचारित करती है कि शासन प्रशासन बलात्कारियों, हत्यारों के खिलाफ, दंगाइयों के खिलाफ, आतंकियों के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं कर सके, क्योंकि वो ब्राह्मणवाद समर्थक हैं। media में जो बहुजन समाज के लोग, जो लोग कुछ लोग पहुंच भी जाते हैं तो उनको उस स्वायत्तता से, उस स्वच्छंदता से काम करने का मौका नहीं दिया जाता है। उनके काम करने के तरीके में हमेशा हस्तक्षेप किया जाता है, उनको उनकी पसंद का काम नहीं दिया जाता। वहीं कोई दूसरा दबंग जाति का रहेगा तो उसे पहले उसकी पसंद का काम दिया जाएगा, उसके बाद जो बचा खुचा रहेगा वो बहुजन समाज के लोगों को, बहुजन समाज के पत्रकारों को, राइटर्स को, पैनलिस्ट को वो काम दिया जाएगा। जब बचेगा खुचेगा तब, नहीं बचा कुचा तो काम नहीं, तो फिर नौकरी कैसी, जब मौका मिलेगा छांट दिया जाएगा। OBC, SC, ST, DNT आदि बहुजन समाज के पत्रकारों, लेखकों आदि को media में काम करते हुए अपने समुदाय के विषय चुनने एवं काम करने से संबंधित स्वायत्तता एवं स्वच्छंदता का प्रतिशत बहुत कम होता है, जितना ब्राह्मण समाज के लोगों को स्वायत्तता एवं स्वच्छंदता दी जाती है। जितना सहूलियत ब्राह्मण समाज के लोगों को काम करने एवं विषय चुनने में दी जाती है, उतना बहुजन समाज के लोगों को काम करने एवं विषय चुनने में उतनी स्वायत्तता नहीं दी जाती, उतनी सहूलियत नहीं दी जाती। भारतीय media के news रूम के परिवेश हमेशा ब्राह्मणवादी रहते हैं, जिससे कि बहुजन समाज को कदम कदम पर जातिगत टिप्पणी, मुहावरे और दूसरे जाति सूचक बातों का, टोन का, मजाक का दंश झेलना पड़ता है। यहाँ तक कि बहुजन समाज के लोगों को, बहुजन समाज के पत्रकारों को कैरियर में जॉब सिक्योरिटी भी बहुत कम मिलती है। media में बहुजन समाज के पत्रकारों को स्पेस कम दिया जाता है और उनको इफोर्ट्स भी ज़्यादा लगाने पड़ते हैं, चाहे वो कितना भी योग्य हों। भारत की media में जात के आधार पर, वर्ण के आधार पर योग्यता तय की जाती है, मेरिट तय की जाती है, जो कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथ सिखाते हैं। और ब्राह्मण धर्म ग्रंथों ने भगवानों से, देव देवताओं से कहा है कि जात या वर्ण के आधार पर ही योग्यता और मेरिट तय होगी, कर्म या मेहनत के आधार पर नहीं। 2021 में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भी अपने अध्ययन में कहा था कि जितनी ज़्यादा media में डाइवर्सिटी होगी, उतनी ही ज़्यादा democracy स्थापित होगा, उतनी ज़्यादा देश में लोकतंत्र मजबूत होगी। फिर भी भारत की media और media मालिकों को, media संस्थानों को कोई फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि भारत में ब्राह्मण धर्म ग्रंथों का, ब्राह्मण धर्म ग्रंथों द्वारा ऐसा ब्राह्मणवाद स्थापित है कि ब्राह्मण समाज को, तत्समुची जातियों को media और दूसरे लोकतांत्रिक संस्थानों में पहले मौका मिलता है, ज़्यादा मौका मिलता है। और बहुजन समाज इस तरह से मौके से और संभावनाओं से वंचित रह जाता है। इसके लिए वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने समावेशी न्यूज रूम बनाने की, इंक्लूसिव न्यूज रूम बनाने की पैरवी की थी और उसके लिए उसने कई तरीके बताए, कई उपाय बताए, जैसे जितने भी प्रोग्राम्स और ट्रेनिंग होते हैं उसमें ज़्यादा से ज़्यादा कास्ट सेंसिटाइजेशन हो, ज़्यादा से ज़्यादा जातीय सहनशीलता, सहिष्णुता स्थापित की जाए ताकि जातीय ऊंच नीच भेदभाव न रहे media news रूम में। जो जातीय आधार पर पहले पद बांटे जाते हैं, पद के अनुसार ही सैलरीज होते हैं, वेतनमान होते हैं, तो जातीय आधार पर उच्च पदों पर पहुंचने के लिए मौके दिए जाते हैं और उसी के अनुसार वेतनमान होते हैं। तो तय है कि जब ब्राह्मण समाज को ज़्यादा मौका मिलेगा उच्च पदों में पहुंचने के लिए तो उनका वेतनमान भी ज़्यादा होगा, और वहीं बहुजन समाज के लोगों को मौका भी नहीं मिलता है तो इसलिए उच्च पदों पर पहुंचेंगे नहीं तो उनका वेतनमान भी कम होगा। तो इस प्रकार की जो वेतनमान की जो विषमता है, वेतन की विषमता है, उसको भी कम किया जाना चाहिए। और भारतीय media को समावेशी लोकतांत्रिक बनाने के लिए हाइपर लोकल बनाना होगा। ज़्यादा से ज़्यादा हाशिए के तबके लोगों को media के हर लेवल पर लाना होगा, उनकी हिस्सेदारी, उनकी भागीदारी उनकी जनसंख्या के हिसाब से तय करनी होगी। हालांकि media में कोई अफर्मेटिव एक्शन आरक्षण लागू नहीं है और देश और समाज पे ब्राह्मणवाद इस कदर हावी है और भारत के लोकतंत्र पर ब्राह्मण तंत्र इस कदर हावी है कि भारत की media ऐसा कभी सोचेगी ही नहीं कि हाँ वो विविधता लाए media संस्थानों में। media संस्थानों में विविधता लाने के बारे में भारतीय media कभी नहीं सोच सकती, क्योंकि वो खुद ब्राह्मणवादी है और देश और समाज पे स्थापित ब्राह्मणवाद उसका समर्थक है, भारत के लोकतंत्र पर स्थापित ब्राह्मण तंत्र उसका समर्थक है, तो उसका कोई कुछ बिगाड़ ही नहीं सकता भारत की ब्राह्मणवादी media का। तो भारतीय media के वर्क प्लेस पे विविधता लाने के लिए भारत सरकार को ऐसे कानून लाने होंगे ताकि media में ज़्यादा से ज़्यादा विविधता को प्रमोट किया जा सके, ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा बहुजन समाज के लोगों को मौका देना होगा। लोकतंत्र के चौथे स्तंभ media में बहुजन समाज की भागीदारी और हिस्सेदारी मुकम्मल करने के लिए सरकार को media हाउसेज सहित प्राइवेट सेक्टर में जातीय आरक्षण लागू करना होगा भारतीय संविधान के सामाजिक न्याय के तहत। भारत की media में महिलाओं की भी प्रतिशतता बढ़ानी होगी और बहुजन समाज की महिलाओं की भी प्रतिशतता बढ़ानी होगी। महिलाओं की प्रतिशतता बढ़ाने के नाम पर, महिलाओं का प्रतिनिधित्व बढ़ाने के नाम पर सिर्फ ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों की महिलाओं का ही प्रतिनिधित्व, महिलाओं का प्रतिनिधित्व नहीं कहा जाएगा जब तक कि महिलाओं के प्रतिनिधित्व में बहुजन समाज की महिलाओं का प्रतिनिधित्व भी उनके जनसंख्या के हिसाब से मुकम्मल रहे। media संस्थानों में एस सी, एस टी आदि बहुजन समाज के साथ हो रहे भेदभाव, ऊंच नीच और दूसरे सामाजिक दुश्वारियों, पेशेवर तकलीफों से उन्हें बचाने के लिए अनुसूचित जाति, अनुसूचित जनजाति शिकायत निवारण प्रकोष्ठ स्थापित करने होंगे हर media संस्थान में। तभी एस सी, एस टी के लोगों को media संस्थानों में ज़्यादा से ज़्यादा मौका दिया जा सकेगा, ज़्यादा से ज़्यादा भागीदारी उनकी मजबूत की जा सकेगी, उनके खिलाफ किसी भी प्रकार के भेदभाव या वंचना को रोका जा सकेगा। media को समावेशी एवं विविधतापूर्ण लोकतांत्रिक बनाने के लिए जरूरी है कि हर media संस्थान अपना एनुअल डाइवर्सिटी रिपोर्ट प्रकाशित करे, ताकि पब्लिक को, समाज और सरकार को पता चले कि किसी भी विशेष media संस्थान में सभी जातीय, सामुदायिक तबकों की हिस्सेदारी, भागीदारी क्या है। सरकार ऐसी नीति बनाए कि हर media संस्थान के लिए ये आवश्यक हो कि वो अपना एनुअल डाइवर्सिटी रिपोर्ट, वार्षिक विविधता रिपोर्ट जनता के सामने प्रकाशित करे, ताकि जनता को उस media संस्थान में सभी जातीय, धर्मों, समुदाय की प्रतिनिधित्व के बारे में जानकारी हासिल हो सके और media संस्थानों के लोकतांत्रिक प्रतिशत के बारे में पता चले कि हाँ वो कितना लोकतांत्रिक है। media में भागीदारी बढ़ाने के लिए बहुजन समाज के सामुदायिक नेताओं को भी सपोर्ट करना पड़ेगा, बहुजन समाज के पत्रकारों को, बहुजन समाज के लेखकों को। बिना राजनीतिक समर्थन के media में किसी भी समाज या कौम का पत्रकार ज़्यादा देर तक टिक नहीं पाता। इसलिए बहुजन समाज के नेताओं को ये विशेष रूप से समझना होगा कि वो बहुजन समाज के पत्रकारों, लेखकों को ज़्यादा से ज़्यादा समर्थन दें, ज़्यादा से ज़्यादा कवरेज दें, ज़्यादा से ज़्यादा उनके संपर्क में रहें, ज़्यादा से ज़्यादा उनको अपने संपर्क में रखें। और अनसोशल कारपोरेट media, जो टीवी media है जिसे कारपोरेट media कहते हैं, वो हालांकि अनसोशल है, वो पूंजीपतियों की media है, तो उनके खिलाफ सोशल media पर बहुजन समाज अपनी आवाज़ ज़्यादा से ज़्यादा बुलंद करे, ज़्यादा से ज़्यादा अपना समय और पूंजी सोशल media पे लगाए, तभी बहुजन समाज media के जरिए अपनी आवाज़, अपनी मांगों और अपनी मुद्दों को ज़्यादा से ज़्यादा सरकार और समाज को बता पाएगा। हम बहुजन समाज के लोग जितना ज़्यादा शैक्षिक रूप से मजबूत होंगे, उतने ही ज़्यादा हम आर्थिक रूप से भी मजबूत होंगे। इसीलिए हमारे पुरखों ने भगवान बुद्ध से लेके फूले बाबा साहेब अंबेडकर तक शिक्षा पे ज़्यादा जोर दिया। भगवान बुद्ध कहते थे, अविद्या परमलम, अर्थात अशिक्षा सबसे बड़ा दोष है। अर्थात अविद्या, विद्या से हीन रहना, अशिक्षित रहना, शिक्षा से वंचित रहना सबसे बड़ा दोष है, ये भगवान बुद्ध कहते थे। ऐसे ही राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले कहते थे कि विद्या बिन मति गई, मति बिन गति गई, गति बिन नीति गई, नीति बिन वित्त गया और वित्त बिन shudra समाज। नब्बे फीसदी से ज़्यादा आबादी वाला shudra समाज, जिसे जनेऊ विहीन समाज कहा जाता है, क्योंकि shudra जनेऊ धारण नहीं करते, ब्राह्मण क्षत्रिय वैश्य ये जनेऊ धारण करते हैं, इसलिए इन्हें द्विज कहा जाता है। shudra जनेऊ विहीन होते हैं। ये shudra समाज विद्या के हीन होने के कारण, विद्या से वंचित किए जाने के कारण ही shudra समाज की ये दुर्गति हुई है। ऐसे ही बाबा साहेब अंबेडकर गए थे शिक्षा पे जोर देते हुए कि शिक्षा वह शेरनी का दूध है जो इसे पिएगा वो दहाड़ेगा। बिना शिक्षा के समाज की तरक्की को नहीं आगे बढ़ाया जा सकता। media संस्थानों में बहुजन समाज की भागीदारी, हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए OBC, SC, ST आदि की भागीदारी बढ़ाने के लिए जरूरी है कि media संस्थानों में भर्ती प्रक्रिया को, रिक्रूटमेंट प्रोसेस को ज़्यादा से ज़्यादा पारदर्शी, ट्रांसपेरेंट बनाया जाए, तभी वंचित समाज के लोगों को, हाशिए के तबके के लोगों को media में पहुंचने का मौका मिल पाएगा। वरना मौका से ही वंचित कर देंगे तो वो योग्य कैसे बनेंगे? कितना भी योग्य हो, जब मौका ही नहीं मिलेगा तो वो योग्यता अयोग्यता में बदल जाती है। media हाउसेस के लिए ये अनिवार्य कर दिया जाए कि वो अपने एम्प्लॉयज़, अपने कर्मचारियों के प्रोफाइल अपनी वेबसाइटों में डालें और OBC, SC, ST, DNT आदि बहुजन समाज के अधिकारों की रक्षा के लिए संवैधानिक प्रावधानों की कितना अनुपालन हो रहा है उसके बारे में जानकारी भी अपनी वेबसाइटों में डालें। media संस्थानों में रिक्रूटमेंट प्रोसेस, भर्ती प्रक्रिया यूनिफॉर्म और ट्रांसपेरेंट बनाया जाना चाहिए, वो भी क्रॉस वेरिफिकेशन के साथ, ताकि भर्ती प्रक्रिया को दोष मुक्त बनाया जा सके। इसके लिए ज़रूरी है कि जितने भी media संस्थानों में प्लेसमेंट होते हैं वो government संस्थानों से हों, ताकि वंचित हाशिए के तबके के लोगों को, बहुजन समाज के लोगों को मौका मिल सके media संस्थानों में पहुंचने का। media संस्थानों की पहुंच बहुजन समाज के लोगों तक हो सके, इसके लिए ज़रूरी है कि भर्ती प्रक्रिया media संस्थानों के प्लेसमेंट government इंस्टीट्यूशन से, सरकारी संस्थानों से ज़्यादा से ज़्यादा हो। खासकर भारत सरकार के लिए media संस्थानों को ज़्यादा से ज़्यादा लोकतांत्रिक बनाने के लिए, लोकतंत्र के चौथे स्तंभ को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करने के लिए ज़रूरी है कि media संस्थानों में भी अफर्मेटिव एक्शन, आरक्षण लागू करे। बहुजन समाज, OBC, SC, ST, DNT आदि वंचित समाज के लिए भारत सरकार media संस्थानों में आरक्षण की नीति लागू करे। एक संवैधानिक या संविधिक बॉडी या निकाय का गठन किया जाना चाहिए जो media संस्थानों में विविधता और लोकतंत्र की परिभाषा और मानक तय करे, और यह निकाय media संस्थानों में बहुजन समाज व दूसरे समाजों की भागीदारी व हिस्सेदारी पर अपनी रिपोर्ट प्रकाशित करके समाज और सरकार को सूचित करता रहे। media संस्थानों में equal pay for equal work की नीति लागू की जानी चाहिए, अर्थात समान कार्य के लिए समान वेतन, ये नीति लागू की जाना चाहिए, जिस पर कई media संस्थान पर सवाल उठते हैं। media संस्थानों में ज़्यादा से ज़्यादा जातीय सहनशीलता, जातीय सहिष्णुता पर सम्मेलन, ज़्यादा कॉन्फ्रेंस आयोजित किए जाने चाहिए। अगर हम media के सरकार और समाज के प्रभाव के बारे में अगर कुछ शब्दों में बताना चाहें तो हम यही कहेंगे कि लोकतंत्र के चारों स्तंभों में से अगर media में आपकी भागीदारी है मजबूत, तो आपके लोकतंत्र के बाकी तीन स्तंभों में भी आपकी भागीदारी मजबूत रहेगी। इसलिए अगर आपको सरकार के तीनों अंगों, जिसे लोकतंत्र के तीन स्तंभ भी कहा जाता है, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका में किसी कौम या किसी समाज की भागीदारी सुनिश्चित करनी है तो उसके लिए आपको media में अपनी भागीदारी बढ़ानी होगी। उसके लिए आपको media में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करनी होगी, तभी आप सरकार के तीनों अंगों, कार्यपालिका, न्यायपालिका और विधायिका में अपनी भागीदारी सुनिश्चित कर पाएंगे। ये हर कौम, हर समाज, हर जाति समझ ले, और यही सामाजिक न्याय का तकाजा है। वरना देश पे हावी ब्राह्मणवाद के खिलाफ संविधानवाद लड़ते लड़ते दम तोड़ सकता है और फिर से मनुस्मृति के ब्राह्मणवादी अत्याचार व अन्याय बहुजन समाज व दूसरे समाजों पर फिर से शुरू हो सकते हैं, जिसमें ब्राह्मण समाज को छोड़कर गैर ब्राह्मण समाज को शिक्षा, शस्त्र, संपत्ति, सम्मान और न्याय से वंचित किया गया था ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के अनुसार। media की अहमियत हम ऐसे भी बता सकते हैं जैसे कि हमने 2 अप्रैल के S C S T act के कानून को सुप्रीम कोर्ट द्वारा कमज़ोर करने पर जो हमने आंदोलन किया था 2 अप्रैल को, उसमें भी जो हमने 50 के लगभग अपनी शहादत दी, अगर हमारे पास media मजबूत होती तो हमें ये शहादत नहीं देनी पड़ती। media का प्रभाव न्यायपालिका पर होता है। जिस समाज का media मजबूत होगा, न्यायपालिका उस समाज के खिलाफ नहीं जा पाएगा, और यहाँ तक कि कार्यपालिका, विधायिका भी उस समाज के खिलाफ नहीं जा सकती। इसीलिए बहुजन समाज के लोगों, OBC, SC, ST, DNT, minorities आदि जो नब्बे फीसदी बहुजन समाज है, जिसे हमारे महापुरुष अमर शहीद जगदेव बाबू शोषित समाज कहते थे, उनका जो नारा था सौ में नब्बे शोषित हैं, शोषितों ने ललकारा है, धन धरती और राजपाट में नब्बे भाग हमारा है। तो बहुजन समाज को, शोषित समाज को नब्बे भाग धन धरती राजपाट में मुकम्मल करना है, सुनिश्चित करना है, तो हमें पहले media में अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करनी होगी, मुकम्मल करनी होगी। हमारा प्रतिनिधित्व जितनी ज़्यादा media में बढ़ेगा, उतने ज़्यादा लोकतंत्र के बाकी तीन स्तंभों, कार्यपालिका, विधायिका, न्यायपालिका में भी बढ़ेगा। इसलिए media पे ज़्यादा से ज़्यादा जोर दें। अगर आपके पास कारपोरेट media नहीं है, अपनी media हाउसेज नहीं है, तो आप Social media के जरिए समाज की मुद्दों, मांगों, आंदोलनों को मजबूत करें, समाज की मांगों को मजबूत करें, समाज की आवाज़ को बुलंद करें। हमने भारतीय media के ब्राह्मणवादी चरित्र को हाथरस कांड में भी देखा था, जब भारत की मेन स्ट्रीम media पूरे की पूरे बलात्कारियों के पक्ष में खड़ी हो गई थी। ये हाथरस कांड में भी हमने देखा कि भारत की media कितनी ब्राह्मणवादी है। Social media आने के बाद मेन स्ट्रीम media का ब्राह्मणवादी चरित्र उजागर हो गया है। यहाँ ये पूरा पूरा ब्राह्मणवाद समर्थक है। इसके लिए बहुजन समाज को Social media पर अपनी आवाज़ बुलंद करनी होगी और उसी के साथ साथ कोऑपरेटिव कंट्रीब्यूशन से सहकारिता द्वारा अपने भी media हाउसेस स्थापित करने होंगे। इसके लिए समाज एकजुट हो, एक दूसरे का समर्थन करे। जैसे कि हम समाज के ब्राह्मणवादी चरित्र को इस तरह से भी देख सकते हैं कि जब भी हम किसी भी ब्राह्मण धर्म ग्रंथ के ऊंच नीच, भेदभाव, छुआछूत, समर्थक श्लोकों, चौपाइयों, दोहों पर सवाल खड़ा करते हैं तो पूरी पूरी media सवाल खड़ा करने वाले को हिंदू विरोधी, सनातन विरोधी, देश विरोधी, भारत विरोधी आदि कुसंज्ञाओं से अपमानित करता है। तो इससे भी हम media की ब्राह्मणवादी चरित्र को समझ सकते हैं। ऐसे ही हम मौजूदा समय में रामचरितमानस के ब्राह्मणवादी, छुआछूत, ऊंच नीच, जाति भेद प्रेरित चौपाइयों और दोहों पर सवाल खड़े करने पर भी देखते हैं कि भारत की ब्राह्मणवादी media सवाल खड़े करने वालों का चरित्र हनन करती है, उन्हें अपमानित करती है कि ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के भेदभाव, ऊंच नीच, छुआछूत, समर्थक श्लोकों, दोहों, चौपाइयों पर कैसे कोई सवाल खड़ा कर सकता है, ये ब्राह्मणों के खिलाफ है। तो जब भी ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के कमियों पर, बुराइयों पर कोई सवाल खड़ा करता है तो तुरंत ब्राह्मणवादी media टूट पड़ती है। भारत की मनुवादी, ब्राह्मणवादी, सांप्रदायिक, जातिवादी media का चेहरा उस समय उजागर आता है जब हम दंगे या फसाद में देखते हैं कि media एक पक्ष में मुस्लिम विरोधी या दलित, आदिवासी, पिछड़ा विरोधी रुख अख्तियार कर लेती है। इस प्रकार भी हम भारत की media के बारे में कह सकते हैं कि वो ब्राह्मणवाद, जातिवाद, सांप्रदायिकता, ऊंच नीच, भेदभाव, छुआछूत समर्थक media है। जैसा कि बाबा साहेब अम्बेडकर भी कहते थे कि हर कौम, हर समाज किसी न किसी नैरेटिव वार में हमेशा रहता है। जो शासक वर्ग है वो हमेशा ऐसा नैरेटिव बनाता है कि उसकी सत्ता बरकरार रहे, और जो शासित वर्ग है, जैसे कि भारत में शासक वर्ग ब्राह्मण समाज है और शासित वर्ग बहुजन समाज है। भारत में शोषित वर्ग बहुजन समाज है, तो हम ये अक्सर देखते हैं कि इनके बीच हमेशा नैरेटिव वार चलता रहता है। नैरेटिव वार में भी वही जीतेगा जिसके पास media होगी, जिसकी media में अपनी आवाज़ होगी, जो media में अपनी ज़्यादा से ज़्यादा आवाज़ बुलंद करेगा, जो media में अपनी ज़्यादा से ज़्यादा मांगों, अपनी मुद्दों को जिंदा रख पाएगा, ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत कर पाएगा। और ये बाबा साहेब अंबेडकर ने भी अपने राइटिंग्स और स्पीचेस में बताया है कि प्राचीन काल से ये नैरेटिव वार चलता रहा है बुद्धिज़्म और brahminism के बीच में। हर जातियों को उन सामाजिक न्याय के अनुसार, राजनीतिक न्याय के अनुसार, आर्थिक न्याय के अनुसार उनकी भागीदारी, उनकी हिस्सेदारी सुनिश्चित करनी होगी। भारत में शासक वर्ग, ब्राह्मण समाज जो लोकतंत्र के चारों स्तंभों को अपने कब्जे में किए है, तो उसका सबसे बड़ा कारण उसका media है, उसके, उसका प्रचार तंत्र है। अब उसकी भारत में प्रिंट media से लेके इलेक्ट्रॉनिक media, कथावाचक सभी के सभी ब्राह्मणवाद समर्थक हैं। जिस अब ब्राह्मणवाद जो है ब्राह्मण समाज के हित में है, हालांकि ब्राह्मणवाद जो है बहुजन समाज के खिलाफ है। तो इसीलिए ये नैरेटिव वार में बहुजन समाज को अपनी media के जरिए अपने आवाज़, बहुजन विचारधारा, बहुजन विरासत, बहुजनवाद को मजबूत करना होगा, संविधानवाद को मजबूत करना होगा। और अगर बहुजन समाज को राजनीतिक रूप से भी सफल होना है, आर्थिक रूप से सफल होना है, सामाजिक रूप से सफल होना है, तो उसको media में अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी सुनिश्चित करनी होगी। जैसे कि मान्यवर कांशीराम भी कह-, कहते थे, बहुजन नायक मान्यवर कांशीराम कहते थे कि जिसके पास थ्री एम है, जिस कौम या समाज के पास थ्री एम है, three M means media, mafia and money, जिनके पास है वही समाज राजनीतिक रूप से भी सफल होगा। ब्राह्मण समाज के पास ये तीनों हैं, इसलिए ब्राह्मण समाज सफल है भारत में। जिस समाज या कौम को राजनीतिक रूप से मजबूत होना है, आर्थिक रूप से मजबूत होना है, सामाजिक रूप से मजबूत होना है, उसे ये थ्री एम पे काम करना होगा, जिसमें media प्रमुख है। और मान्यवर कांशीराम एक बात और कहते थे कि जो समाज आवाज़ें नहीं उठाता वो समाज लाशें उठाता है। जो समाज अपने लोगों की, अपने समाज की आवाज़ें नहीं उठाएगा वो समाज अपने लोगों की लाशें उठाएगा। इसीलिए भी media ज़रूरी है, क्योंकि media के बिना आपकी आवाज़ बेकार और निरर्थक रहेगी। हालांकि अब Social media का ज़माना है, Social media में अपनी, आपको अपनी आवाज़ बुलंद करने का मौका मिला है, तो आप ज़्यादा से ज़्यादा Social media पर अपनी आवाज़ अपने समाज की, अपने कौम की मजबूत करें, ताकि लोकतंत्र के बाकी स्तंभों पर भी आप अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी बढ़ा सकें। और ऐसे ही जितने भी भारत की विभूतियाँ रही हैं, चाहे राष्ट्रपिता ज्योतिबा फूले हों, स्वामी विवेकानंद हों, महात्मा गांधी हों, बाबा साहेब अंबेडकर हों, राम मनोहर लोहिया हों, जगदेव बाबू कुशवाहा हों, ये लोग पत्रकारिता के दम पर ही अपने अपने व्यक्तित्व, अपनी विचारधारा को आगे बढ़ा सके। और इसीलिए हर समाज को, हर व्यक्ति को ज़रूरी है कि वो media के ज़रिए अपने समाज को, अपनी कौम की विचारधारा और विरासत को आगे बढ़ा सके और अपने व्यक्तित्व को, अपनी शख्सियत को निखार सके। वो media के ज़रिए ही हो सकता है। media की अहमियत का अंदाज़ा अब यहाँ से भी लगा सकते हैं कि congress और bjp जो दो मेन राष्ट्रीय पार्टियाँ हैं भारत में, उनके संस्थापकों में सबसे ज़्यादा पत्रकार रहे हैं और उनके प्रचार प्रसार में उनको समाज के जनमानस जनमत तक पहुंचाने में इनके समर्थक पत्रकारों का ही सबसे बड़ा योगदान रहा है कि ये दोनों पार्टियां आज राष्ट्रीय पार्टियां हैं और दोनों की दोनों ही ब्राह्मणवादी पार्टियां हैं। एक ब्राह्मणवादी पार्टी पक्ष में रहेगी तो दूसरी ब्राह्मणवादी पार्टी विपक्ष में रहेगी। इसलिए बहुजन समाज को media सहित लोकतंत्र के दूसरे स्तंभों न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका में अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी बढ़ाने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि वो अपनी सामाजिक जिम्मेदारी समझे, जो बाबा साहेब अंबेडकर ने बहुजन समाज, OBC, SC, ST, DNT, Minorities आदि को जो सामाजिक जिम्मेदारी, सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी दी थी कि अपने तन मन धन का पाँच से दस परसेंट हिस्सा समाज पे खर्च करना, सामाजिक मिशनों पे खर्च करना, सामाजिक संगठनों पे खर्च करना, सामाजिक विचारों पे खर्च करना, अपने महामानवों, अपने पुरखों के विचारों, विचारधारा और विरासत को आगे बढ़ाने में खर्च करना, ताकि आपकी नस्लें और फसलें सुरक्षित रह सकें और आगे बढ़ सकें। और यही हमारे बहुजन महामानवों का पे बैक टू सोसाइटी का महत्वपूर्ण सिद्धांत था कि आप आगे बढ़ रहे हैं, आगे नहीं भी बढ़ रहे हैं तभी भी जितना बढ़े हैं उतना का पाँच से दस परसेंट हिस्सा जो कि समाज का है वो समाज के आंदोलनों, मांगों, मुद्दों, संगठनों पर खर्च करें, चाहे वो अपने तरीके से खर्च करें या किसी से जुड़ के खर्च करें, मगर खर्च करें। समाज को आगे बढ़ाने में अपने पाँच से दस परसेंट का तन मन धन समाज के हितों, समाज के विचारधारा, समाज के मिशनों पर लगाएं। तभी हम media में, न्यायपालिका में, कार्यपालिका में, विधायिका में अपनी हिस्सेदारी और भागीदारी मुकम्मल कर पाएंगे। वरना सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। अगर हमारी बहुजन विचारधारा और विरासत पर ब्राह्मणवादी विचारधारा और विरासत काबिज हो गई तो फिर से हम हजारों सालों तक जो हम शिक्षा से वंचित रहे, आत्मरक्षा के अधिकार शस्त्र से वंचित रहे, संपत्ति से वंचित रहे, सम्मान से वंचित रहे, न्याय से वंचित रहे, वही समय फिर से आ जाएगा जिसे राम राज के नाम पर लाने की कोशिश की जा रही है, जिसे hindu राष्ट्र के नाम पर लाने की कोशिश की जा रही है ब्राह्मणवादियों द्वारा। जो hindu राष्ट्र का सपना है वो वही राम राज का सपना है जिसमें बहुसंख्यक 90 से पंचानवे परसेंट hindu शिक्षा, शस्त्र, संपत्ति, सम्मान और न्याय से वंचित रहेंगे, जिसमें शंभुक का वध किया जाएगा शिक्षा देने या शिक्षा लेने पर, जिसमें एकलव्य का अंगूठा काटा जाएगा। निरंकुश जातिवादी, ब्राह्मणवादी द्रोणाचार्यों द्वारा। देश पर हावी ब्राह्मण तंत्र का आलम ये है कि संसद और विधानसभा में पक्ष भी ब्राह्मणवादी, विपक्ष भी ब्राह्मणवादी, बहुजनवादी कहीं है ही नहीं। न्यायपालिका में जज भी ब्राह्मणवादी, media में पत्रकार, एंकर भी ब्राह्मणवादी, आप कहीं भी नहीं हैं। आपको अपनी भागीदारी बढ़ानी होगी, अपने संघर्ष को बढ़ाना होगा, अपने एकता को बढ़ानी होगी, अपनी बंधुता को बढ़ानी होगी, तभी बहुजन समाज लोकतंत्र में सरवाइव कर पाएगा। उसकी नस्लें तभी सुरक्षित रह पाएंगी, तभी उसके अधिकार उनकी नस्लों तक महफूज रह पाएंगे। लोकतंत्र में जिस कौम के पास, जिस समाज के पास अपनी media नहीं है, अपनी आवाज़ बुलंद करने के लिए वो समाज, वो कौम गूंगी कही जाती है। उसका सरकार और समाज के लिए कोई अहमियत नहीं होती। जिसे किसी व्यक्ति के पास अगर आवाज़ नहीं है तो उसे गूंगा कहा जाता है। वैसे ही किसी कौम या समाज के पास अगर उसकी media नहीं है तो उसे गूंगा कहा जाएगा और उसके जनमानस और जनमत का कोई मोल नहीं होता, उसके वोट का कोई मतलब नहीं, उसके मुद्दों का कोई मतलब नहीं, उसके मांगों का कोई मतलब नहीं समाज और सरकार के लिए। तो इसलिए हर कौम, हर समाज, खासकर बहुजन समाज, media में अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी बढ़ाए, अपने ज़्यादा से ज़्यादा media संस्थान स्थापित करे, अपने ज़्यादा से ज़्यादा media संस्थानों को आगे बढ़ाए, अपने पत्र पत्रिकाओं को आगे बढ़ाए, अपने मैगजीन्स को आगे बढ़ाएं, अपने समाचार चैनलों को आगे बढ़ाएं। ब्राह्मण समाज को देखिए कि ब्राह्मण समाज तीन परसेंट भले ही जनसंख्या है, फिर भी अपनी media के दम पर वो सरकार के तीनों अंगों, कार्यपालिका, विधायिका और न्यायपालिका में अपनी तीन परसेंट आबादी से ज़्यादा कब्जा किए है। अब बहुजन समाज पचासी से नब्बे परसेंट है, फिर भी उसकी हिस्सेदारी, उसकी भागीदारी सरकार के तीनों अंगों में कम है। तो ये media के जरिए है। ब्राह्मण समाज के पास media से लेके कथावाचक तक, ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के प्रचारकों तक उसके पास media है, उसका बहुत बड़ा प्रचार तंत्र है। अपने इसी प्रचार तंत्र के दम पर भारत पर तीन परसेंट ब्राह्मण समाज शासक वर्ग की भूमिका निभाता है। इसीलिए अपने media के जरिए असरदार कौम बनिए, गूंगी कौम नहीं। ये हमारे बहुजन महामानव में भी हमें बताया, जिसे बाबा साहेब अंबेडकर कहते थे कि जिस कौम या समाज के पास जितनी ही ज़्यादा पत्रकार, वकील, राजनेता और अधिकारी रहेंगे, प्रशासक रहेंगे, वो कौम, उस कौम का जान माल उतनी ज़्यादा सुरक्षित रहेगा। इसलिए भी ज़्यादा से ज़्यादा सक्रिय रहें, ज़्यादा से ज़्यादा सतर्क रहें। अगर भारत की media, भारत की मेन स्ट्रीम media, जिसे मेन स्ट्रीम media भी कहा जाता है, भारत की मेन स्ट्रीम media का आप ब्राह्मणवादी चरित्र, जातिवादी चरित्र देखना चाहते हैं तो आप भारत की media के द्वारा जितने भी क्रिमिनल केसेस रिपोर्ट किए जाते हैं उस पर एक बार नज़र डालिए, अपराधियों आरोपियों की सरनेम पे नज़र डालिए, तो भी आपको भारत की media का ब्राह्मणवादी, जातिवादी, सांप्रदायिक चरित्र नज़र आ जाएगा कि कैसे जब कभी भी कोई अपराधी या आरोपी ब्राह्मण समाज का होता है तो उसका सरनेम छिपा दिया जाता है, और वहीं अगर कोई अपराधी या आरोपी गैर ब्राह्मण समाज का है तो उसका सरनेम सबके सामने उजागर किया जाता है, लोग समझ सकें कि हाँ देखो ब्राह्मण और तत्सम ऊंची जातियों में अपराधी आरोपी कम रहते हैं और उससे नीचे की जातियों में अपराधी आरोपी ज़्यादा होते हैं, जिससे ब्राह्मण धर्म ग्रंथों के जातिवादी, ऊंच नीच, भेदभावकारी, छुआछूतकारी श्लोकों, दोहों, चौपाइयों पर कोई सवाल ना खड़ा किया जा सके। क्योंकि इसका बहुत बड़ा कारण media में एंकर्स ब्राह्मणवादी सवर्ण समाज के, ऑडियंस ब्राह्मणवादी सवर्ण समाज के, पैनलिस्ट ब्राह्मणवादी सवर्ण समाज के, मेहमान ब्राह्मणवादी सवर्ण समाज के, आर्टिकल लिखने वाले ब्राह्मणवादी सवर्ण समाज के, तो अपने समाज का अपने कौम का पक्ष लेंगे। इसलिए कहा जाता है कि media कभी निष्पक्ष नहीं होती। अब media को निष्पक्ष होना भी नहीं चाहिए। अब कहा भी जाता है कि जो निष्पक्ष है तो क्या उसका कोई पक्ष नहीं है? उसका भी अपना पक्ष है। जो निष्पक्ष है उसका भी अपना एक पक्ष है। तो जो लोग वंचित हैं, हाशिए पर हैं, उनको अपनी media खड़ी करनी होगी, media में अपनी भागीदारी, अपनी हिस्सेदारी ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ानी होगी, तभी वो अपने समाज के, अपने कौम के जान माल को सुरक्षित रख पाएंगे। अगर आज के दौर में ब्राह्मणवाद जीत रहा है, बहुजनवाद हार रहा है, तो इसका सबसे बड़ा कारण बहुजन समाज, OBC, SC, ST, Minorities, DNT आदि का media में भागीदारी और हिस्सेदारी कम होना ही है। ब्राह्मणवाद झूठ, फरेब, अंधविश्वास, पाखंड पे आधारित है, फिर भी वो जीत रहा है। अब बहुजनवाद सच पे आधारित है, आधारित है, तर्क पे आधारित है, मानव कल्याण पे आधारित है, फिर भी हार रहा है। तो इसका सबसे बड़ा कारण media है। media में बहुजन समाज की भागीदारी बढ़ानी होगी, तभी बहुजनवाद जीतेगा। ब्राह्मणवादी कछुआ तभी जीतेगा जब बहुजनवादी खरगोश दौड़ न सके तो चल भी न रहा हो। अगर बहुजनवादी खरगोश दौड़ने की बजाय चल भी ले तो ब्राह्मणवादी कछुआ कभी नहीं जीतेगा। और सच और झूठ के रेस में वही जीतता है जिसका प्रचार तेज होता है, जिसका प्रचार तंत्र, जिसका प्रचार प्रसार जितना ही तेज होगा वही इतिहास में अमर होगा, चाहे वो सच ही हो चाहे वो झूठी क्यों ना हो। झूठ के लिए भी प्रचार प्रसार की जरूरत पड़ती है और सच के लिए भी प्रचार प्रसार की जरूरत होती है। और जो जीतता है वही सच कहलाता है, जो जीता वही सिकंदर। तो इसीलिए जो जीता वही सच, जो हारा वही झूठ। भले ही हारा सच हो और जीता झूठ हो, क्यों झूठ जो है जीता है, तो जो जीता वही सच, जो हारा वो वो झूठ। इसीलिए सत्यमेव जयते थोड़ा सा एक पक्ष में थोड़ा सा कह सकते हैं कि हाँ सही है, मगर ज़्यादातर ये गलत है। सत्यमेव जयते नहीं होता है, जयमेव सत्यते, जो जीतता है वही सत्य होता है। सत्य की जीत होती है, ये गलत है। जो जीतता है वही सत्य होता है, जो हारता है वो झूठ बेईमान घोषित हो जाता है। यही इतिहास भी रहा है। विश्व रत्न परम पूज्य बाबा साहेब अंबेडकर भी कहते थे कि विचार को प्रचार की जरूरत होती है। जैसे पेड़ को पानी की जरूरत होती है, वैसे ही विचार को प्रचार की जरूरत होती है। जैसे बिना पानी के पेड़ मर जाता है, वैसे ही बिना प्रचार के विचार मर जाता है। कि विचार के प्रचार प्रसार के लिए अपने समाज के, अपने महामानों की विचारधारा और विरासत, उनके इतिहास के प्रचार प्रसार के लिए ज़्यादा से ज़्यादा media में अपनी भागीदारी सुनिश्चित करें, अपनी हिस्सेदारी सुनिश्चित करें, ज़्यादा media संस्थान स्थापित करें। आए दिन बहुजन समाज पे इतने उत्पीड़न, अत्याचार, जातिगत भेदभाव, ऊंच नीच, छुआछूत होता है, media उस पर एक भी रिपोर्ट करने से बचती है ताकि आरक्षण, जो संवैधानिक आरक्षण है, उसको बल न मिले। इसीलिए media इसको सांप्रदायिक धार्मिक रंग में रंग देती है। और जो समाज जितना ही पिछड़ा है, अगर media में अपनी हिस्सेदारी जितना ज़्यादा बढ़ाएगा, वो उतना ही ज़्यादा बाकी तरक्की के मामलों में, प्रगति के मामलों में भी आगे बढ़ेगा। क्योंकि अगर media किसी समाज, किसी कौम के, खासकर जैसे दलित, पिछड़े, आदिवासी, मुस्लिमों के खिलाफ जैसे media दुष्प्रचार करती है, तो इस कारण media के द्वारा दुष्प्रचार के कारण ये बहुजन समाज राजनीतिक, आर्थिक, सामाजिक रूप से पिछड़ जाता है। क्योंकि उसके खिलाफ दुष्प्रचार होता है तो लोगों का जनमानस, जनमत ऐसा बन जाता है कि उनको उतना तवज्जो नहीं जाती है, उनको हमेशा हर जगह वंचित किया जाता है, उनको हर जगह पीछे रखा जाता है, इसकी वजह से ये पिछड़ जाते हैं। तो इसीलिए जिस कौम को, जिस समाज को अगर आगे बढ़ना है, प्रगति करनी है, तरक्की करनी है, तो उसको media में अपनी भागीदारी और हिस्सेदारी बढ़ानी होगी। आप खुद देख सकते हैं कि media की अहमियत न होती तो बड़े से बड़े अमीर, बड़े से बड़े पूंजीपति अपने अपनी media संस्थान क्यों स्थापित करते, बड़े बड़े चैनल क्यों स्थापित करते? इसीलिए कि वो अपने हितों को सुरक्षित रख सकें। यहाँ तक कि हर पूंजीपति अपना media संस्थान इसीलिए स्थापित करता है कि समाज और सरकार उसके खिलाफ न जा सके, सरकार उसके खिलाफ नीतियाँ न बना सके और समाज उसके खिलाफ, उसके स्वार्थों के खिलाफ, उसके अवैध कब्जों के खिलाफ, उसके अतिक्रमण के खिलाफ कोई आंदोलन न कर सके। इसीलिए भी हर पूंजीपति वर्ग, हर अमीर वर्ग अपना media संस्थान स्थापित रखता है समाज और सरकार को अपने नियंत्रण में रखने के लिए। और media सिर्फ भारत में ही नहीं, भारत के बाहर भी ब्राह्मणवाद फैलाने में अग्रणी रहती है, आगे रहती है। अब भारत के बाहर ब्राह्मणवाद कैसे काम करता है, इस पर हम आगे अगला वीडियो लाएंगे।
इसके लिए आप इस चैनल को subscribe कर लीजिए और bell icon को दबा दीजिए ताकि आपको भारत के बाहर ब्राह्मणवाद कैसे काम करता है उस पर जो हम वीडियो लाएंगे उसकी सूचना आपको मिल सके। भारत की media और इतिहास का ये चरित्र रहा है कि जब जैसे शिवाजी महाराज, भगवान बुद्ध, तुकाराम महाराज, बाबा साहेब अम्बेडकर, स्वामी विवेकानंद आदि जितने भी, ज्योतिबा फुले जी, जितने भी हमारे महापुरुष रहे, जब वो संघर्ष करते रहे तो यही media, यही इतिहास इनका चरित्र हनन करती रही, उनको अपमानित करती रही, उनका अछूतीकरण करती रही। जब उन्होंने वो मुकाम हासिल कर लिया और उसके बाद वो मर गए तो अब उनका ब्राह्मणीकरण कर रहे हैं कि देखो ये भी ब्राह्मणों की देन है कि वो आगे बढ़ पाए, ब्राह्मणवाद की देन है कि आगे बढ़ पाए। इसलिए ब्राह्मणवाद और उसके नींव ब्राह्मण धर्म ग्रंथों पर सवाल ना उठाओ। आखिरी में हम आपसे यही सिफारिश करना चाहेंगे कि जितने भी बहुजन मूल निवासी यूट्यूबर्स हैं जो बहुजन मूल निवासी महामानवों की विचारधारा, विरासत, उनके इतिहास को आगे बढ़ा रहे हैं, उनको प्रचार प्रसार कर रहे हैं, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सामाजिक, राजनीतिक, आर्थिक मदद करें। उनके वीडियोस को अगर आप देख न सकें तो कम से कम शेयर और subscribe ज़रूर कर दें। अगर देखें तो कमेंट भी कर दें। तब तक के लिए मैं अपने बहुजन मूल निवासी समाज से यही कहूँगा कि इश्क हो या जंग हो, जमकर करें, जीते चाहे हारें, जमकर लड़ें। इसी के साथ जय भीम, जय मूल निवासी। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, सजग रहें और सतर्क रहें।